आपने सफ़ेद किशमिश के बारे में सुना होगा, लेकिन क्या आपने काली किशमिश खाने के फायदे के बारे में सुना है? काली किशमिश को सूखे अंगूर से बनाया जाता है। अगर आप काली किशमिश को अपनी रोज के डाइट में शामिल करते हैं तो इससे कई तरह के फायदे मिलेंगे। साथ ही इससे आपको कई बीमारियों से भी निजात मिलेगी। आइए आपको बताते हैं इसके फायदे के बारे में। काली किशमिश को अगर पोषक तत्वों का पावर हाउस कहा जाए तो गलत नहीं होगा। यह वास्तव में सूखे अंगूरों की एक किस्म है। इन किशमिशों में आमतौर पर बीज नहीं होती है और वे स्वाद में मीठी होती है। वैसे इनका प्रयोग कई बीमारी जैसे खांसी और सूजन की दवाई बनाने के लिए किया जाता है, लेकिन इसमें पोषक तत्व जैसे protein, potassium, magnesium, calcium, vitamin C और फोलेट आदि पाया जाता है। काली किशमिश कई गंभीर बीमारियों के लिए रामबाण हो सकती है। काली किशमिश में प्राकृतिक एंटीऑक्सीडेंट होते हैं और आयरन में समृद्धि होने से ये बालों के झड़ने को भी कम करते हैं। काली किशमिश रक्त से अशुद्धि और एनीमिया को दूर करने के लिए भी शानदार माने जाते हैं। काली किशमिश को रोजाना रात में दूध में या पानी में भिगोकर सुबह खाली पेट खाने से काफी लाभ हो सकता है। अगर आप लंबे समय तक अपनी याददाश्त को बेहतर बनाए रखना चाहते हैं तो काली किशमिश का सेवन जरूर करना चाहिए। इसमें पाए जाने वाले एंटीऑक्सीडेंट आपकी मेमोरी को बूस्टअप करने का काम करते हैं। आपको शायद जानकर हैरानी होगी, लेकिन काले किशमिश कैंसर को रोकने में भी सहायक है। इन सूखे अंगूरों में फेनोलिक यौगिक पाया जाता है। काली किशमिश में पोटेशियम के अलावा कैल्शियम का भी उच्च स्तर मौजूद होता है, जो हमारी हड्डियों के लिए भी स्वस्थ है। इसलिए काली किशमिश आपको रोजाना खाना चाहिए। HealthLive ki report.